हेलो 42 अभी वादान आपका एक्जिमर के इस नए वीडियो में पीने के लिए पानी आने वाले दिनों में पूरी दुनिया के लिए एक चुनोती बनता जा रहा है पर हम में से जिनके पास भी पीने के लिए पर्याप्त पानी है वे भी इसका सही से उपयोग नहीं कर पा रहे हैं हमारा सरीर लगभग 55-60% तक पानी से बना होता है और या हमें कई समस्याओं से बचाता है लेकिन जब आप ठीक तरीके से या कम मात्रा में पानी पीते हैं तो आपको कई सारे ऐसे लच्छण दिखाई पड़ते हैं जो इस बात का संकेत करते हैं कि आप पानी कम पी रहे हैं तो कैसे पहचाने इन लच्छनों को यही है आज के इस वीडियो का विशे जिसमें आज आप जानेंगे 15 ऐसे लच्छन जो कम पानी पीने से होते हैं ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है आज आपकी जानकारी के लिए इस वीडियो में तो आईए अब बास सुरू करते हैं पहले लच्छन की जो है मुह का सूखना पानी पीने से हमारे मुह और गले की म्यूकस मेंब्रेन लुब्रिकेट होती है और लारके माध्यम से मुह को सूखने से बचाती है तो अगर आप कम मात्रा में पानी पी रहे हैं तो आपका मुह ज ध्यान देना चाहिए इसके बाद दूसरा लच्छन है तुचा में ड्राइनेस तुचा हमारे सरीर के सबसे बड़े अंगों में से एक है जब हमारे सरीर में जल आपूर्ती कम होती है तो यह जल्दी ड्राइ हो जाती है पानी कम पीने से हमें पसीना भी कम आता है और पसीन उन में काफी मात्रा में पानी होता है और जब हम कम पानी पी रहे होते हैं तो हमारी blood vessels सिकुड जाती हैं और उन में blood flow भी सही तरीके से नहीं होता साथ ही blood clot होने के भी समस्या हो जाती है इसलिए अगर आपका blood pressure बढ़ा है तो आपको पर्याप्त मात्रा में पानी पीने पर आखों में बढ़ जाती है ऐसे में अगर हमारी आख में कोई चीज गिर जाए या लग जाए तो सरीर को आशू निकालने के लिए काफी मेहनत करनी परती है और इससे आखों को गंभी नुकसान होने का खत्रा होता है तो अगर आपकी आखें भी dry हैं तो आपको अपने पान के लिए सूख जाते हैं जिससे आपके जोड़ों में दर्द होता है या एक ऐसी समस्या है जिसका निदान modern medical science के पास आज भी नहीं है इसके बाद छटवाल अच्छन है कमजोर मासपेसियां हमारी मासपेसियों में पानी बहुत होता है और अगर हम कम मात्रा में पानी पीत जाता है तो आपको अधिक पानी पीने की आवशकता है इसके बाद साथ वाल अच्छन है सुस्ती और ठकान हमारे सरीर को हाइडरेट करने के लिए पानी हमें खून से मिलता है जब हमारे खून में पानी की मात्रा कम होगी तो इससे dehydration की समस्या तो होती ही है साथ ही हमारे स तरक हो जाना चाहिए इसके बाद आठवाल अच्छन है ज्यादा भूँख लगना दर असल हमारे दिमाग का वह हिस्सा जो नर्वस सिस्टम और एंड्रोक्राइन सिस्टम को कंट्रोल करता है उसे हाइपो थैलमस कहते हैं और अकसर यह भूँख और प्यास में फर्क करने म भी देख सकते हैं लिंक हमने डिस्किप्शन में दे रखा है इसके बाद नौवाल अच्छन है अपच का होना कम पानी पीने से हमारे मुह में लार तो कम बनती ही है यह तो आप जानते ही है लेकिन जब आप भोजन करते हैं तो मुह की यही लार आपके भोजन के साथ पेट हो जाती है इसके अलावा आजकल लोग आरो का भी बहुत इस्तेमाल करते हैं और आरो का टीडियस 350 से कम होता है 350 से कम टीडियस का पानी पीने से भी अपच की समस्या हो सकती है तो अगर आपको इंडाइशन की प्राबलम है तो आपको ना सिर्फ परियाप्त मात्रा में पा पानी होता है और जब हमारे सरीर में पानी की कमी हो जाती है तो हमारे ब्रेंड में blood supply घड़ जाती है जिस से दिमाग को परयाप्त मात्रा में oxygen नहीं मिलती और इस कारण हमें सरदर्ड हो जाता है और गेरहाल अच्छन होता है urine का रंग बदल जाना एक स्वस्ति इंसान के urine का color हलका पीला होता है अगर आपके urine का रंग ज्यादा पीला है तो आपको सचीत हो जाना चाहिए कि आप कम मात्रा में पानी पी रहे हैं इसके अलावा अगर आप दिन में चार से साथ बार toilet नहीं जा रहे हैं तो यह भी एक संकेत है कि आपके सरीर में पानी की पर्याप्त मात्रा नहीं है। ये तो हम सभी जानते हैं कि हमारा सरीर यूरिन के रास्ते ही टॉक्सिन्स को ज्यादा मात्रा में बाहर निकालता है। अगर सरीर से पर्यार्त मात्रा में टॉक्सिन बाहर ना निकले तो सबसे पहले ये यूरेनरी ट्रैक इंफेक्शन कर देंगे, साथ ही ये आपके स्वास्त के लिए बहुत नुकसान दायक भी हो सकते हैं, इसके बाद नंबर आता है बरहमेल अच्छन का जो है मुह से आती है तो आपको पानी पीने की मात्रा को बढ़ाना चाहिए, इसके अलावा तिरहवा और अग्ला लच्छन है वजन का बढ़ना, कम पानी पीने से हमारा मेटाबॉलिजम स्लो होता है, साथ ही शरीर के फैट बन करने की भी छंता कम होती है, अध्यान बताते हैं कि जब हम 500 ml पानी पीते हैं, तो हमारा मेटाबॉलिजम 30% बढ़ जाता है, तो इसलिए अगर आप वजन कम कर रहे हैं, तो आपको परियाप्त मात्रा में आवज से पानी पीना चाहिए, और आईए अब बात करते हैं 14 लच्छन की, जो है कम पसीना आना, जब भी हम कोई भारी काम य मेकनिजम गरबढ़ हो जाता है, और हीट स्टोक जैसी जानलेवा समस्या से आपको दोचार होना पढ़ सकता है, तो अगर आपको भी कम पसीना आता है, तो आपको अपने पानी पीने की मात्रा का हयाल रखना चाहिए, इसके अलामा 15 और अंतिमलच्छन है एजिंग का आना उम्र बढ़ने के साथ हमारे सेल्स की पानी रोकने की छमता कम होती है, इसलिए 60 की उम्र के बाद अक्सर लोगों को बहुत कम प्यास महसूस होती है, और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारी प्यास कम होने लगती है, और अगर आप कम उम्र में ही बहुत कम पानी का सेवन कर रहे हैं तो इससे आपके सेल्स को छटी पहुचेगी और परेडाम स्वरूप बुढ़ापा जल्दी आएगा तो स्वस्थ और जमा दिखने के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी पीना बहुत आवस्थ है और आईए अब बात करते हैं कि हमें कब और कितना पानी पी पीना चाहिए एक स्वस्थ बेक्त को 27.7 अमल पर केजी बोडी वेट के हिसाफ से पानी पीना चाहिए इसके अलावा आप सुवेख खाली पे गुनगुना पानी पी सकते हैं या स्वस्थ दिन चरिया के साथ ही आपके अच्छे मेटाबोलिजम के लिए बहुत आवस्थ है इसके अलावा भोजन करने के 30 मिनट पहले और 30 मिनट के बाद ही पानी पीना चाहिए कोसिस करें कि भोजन के साथ कम मात्रा में पानी का सेवन करें और यदि आपके घर में 60 साल से अधिक उमर के लोग रहते हैं तो आपको उनको बार बार पानी पीने के लिए प्रेडित कर होसता है इसलिए कोसिस करें कि सर्दियों में गुनगुना और गर्मियों में घड़े का या हलका ठंडा पानी पीए और ध्यान रखिएगा कि 30 सर्वता वर्जते इसलिए कभी भी अधिक मात्रा में पानी का सेवन हमारे लिए फायदे मन नहीं होता इसलिए आओ सकता से ही पर होता है समाप और हमें उम्मीद है कि हमारी सलाहिं आपको स्वस्थ बनाए रखने में मददगार साबित होंगी इस विसे संबंधित आपकी प्रतकिरियाओं का इंतजार रहेगा कमेंट कीजिएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और किसी से शेयर भी ज का